हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम शिक्षा निदेशालय द्वारा दी गई क्लास सेवन के worksheet 17 डिस्कस करेंगे, जिसका सब्जेक्ट है हिंदी, पापा खो गए और ये आपकी वसंत भाग टू का चैप्टर है और डेट है इस worksheet की ट्वेंटी फोर नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी। यहाँ पर बच्चों आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो बच्चों worksheet को स्टार्ट करने से पहले जिन बच्चों ने मेरे चैनल rishabh computer classes को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जब भी मैं आपकी worksheet का सोल्यूशन की वीडियो बनाऊं तभी आप उस वीडियो की हेल्प से अपनी worksheet कंप्लीट कर लें। Thank you बच्चों। तो देखते हैं आज की worksheet. तो इसमें हमारे पास है लेटर बॉक्स। लेटर बॉक्स कहता हूँ, मीठी आवाज़ में नहीं गाए तो क्या इस कौवे की जैसे कर्कश गाय करे। तो कहता है कि अगर मैं मीठी आवाज़ में नहीं गाऊंगा तो मैं क्या कौवे जैसे कर्कश आवाज़ में गाऊंगा। कहता है जरा भी चैन है और कहता है कि मुझे जरा सा भी आराम नहीं है। पेट में हाथ डालकर एक पत्थर निकालता है और धीरे से जीभ लगाकर खोलता है। तो लेटर बॉक्स क्या करता है, अपने पेट में हाथ डालता है और एक चिट्ठी निकालता है और धीरे से उस जीभ की हेल्प से उसको खोलता है। उसमें से कागज़ निकालकर रोशनी में पढ़ने लगता है और उसको उसमें से जो चिट्ठी में से कागज़ निकलते हैं ना, उसी में से कागज़ को निकाल कर उस चिट्ठी को वो पढ़ने लगता है। यह किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है, ठीक है। तो पूछता है इससे लेटर बॉक्स से कि ये किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है। हेडमास्टर ठीक क्या कहता है। तो हेडमास्टर की चिट्ठी थी ये, तो कहता है ठीक क्या कहता है। तो उससे पूछा जाता है कि ये क्या कह रहा है श्रीमान। तो उसमें लिखा था ये, श्रीमान श्रीयुत गोविंदा गोविंदा राव जी, आपका लड़का परीक्षित पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर है। तो ये लेटर पढ़ के दिखा रहा है लेटर बॉक्स, ये उसमें क्या है, हेडमास्टर ने लिखा है और उसमें लिखा है कि जो श्रीमान श्रीयुत गोविंद राव जी, आपका जो बेटा है परीक्षित पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर है, क्लास में उसका ध्यान पढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं रहता, इसकी वजह उसे क्लास में से गायब रहकर बंटे खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो उसमें लिखा है कि जो उसका बेटा है श्री गोविंद राव जी का, उसका जो बेटा उसका पढ़ाई कमज़ोर है, उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता है और उसे पढ़ने की जगह बंटे खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है। आप एक बार खुद आकर मुझसे मिलिए मिलिए, ठीक है। तो हेडमास्टर लिखता है अपने उसके फादर को, परीक्षित के फादर को, कि आप एक बार आकर मुझसे मिलिए, परीक्षित के पापा हेडमास्टर से मिल भी लेंगे तो क्या हो जाएगा। तो लेटर बॉक्स कहता है कि अगर परीक्षित के पापा जो है हेडमास्टर से अगर मिल भी लेंगे तो क्या हो जाएगा। स्कूल में बच्चे पढ़े नहीं, क्लास में गायब रह कर बंटे खेलते रहे, क्योंकि बच्चे क्या हैं स्कूल में पढ़ते नहीं हैं और स्कूल से गायब हो, क्लास से गायब होकर वो बंटे खेलते रहते हैं। इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है कि बच्चों का पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है। फीस के पैसे क्या पॉकेट में आते हैं, पापा ऑफिस पापा लोग ऑफिस में इतना काम करते हैं तब कहीं जाकर मिलते हैं पैसे। तो लेटर बॉक्स कह रहे हैं कि जो ये जो पैसे जाते हैं फ़ीस के, बहुत ही मेहनत से पैसे कमाए जाते हैं। जो इसके फादर हैं वो ऑफ़िस में काम कर करके इतने पैसे कमाते हैं ताकि वो इसकी फ़ीस दे पाए। इन्हें ये बच्चे फोकट्स के समझे आखिर क्यों? तो कहते हैं कि जो बच्चे हैं जो पढ़ते नहीं हैं, ये बच्चे इन पैसों को फोकट का समझते हैं कि वो ऐसे ही कमा ले जाते हैं, वो ऐसा समझते हैं, लेकिन वो ऐसा क्यों समझते हैं? मुझे हेडमास्टर होना चाहिए। तो लेटर बॉक्स कहता है कि मुझे हेडमास्टर होना चाहिए। तो लेटर बॉक्स कहता है कि मुझे हेडमास्टर होना चाहिए था। इस प्रेक्षित के होश तब मैं अच्छी तरह ठिकाने लगाता, वह पत्थर रखकर दूसरा निकालता है, यह किसका है? तो ये कहता है कि अगर मैं हेडमास्टर होता तो मैं इसको, इसके फादर तक ये बात जाने नहीं देता, मैं इसको खुद ही होश ठिकाने लगा देता, मतलब मैं इसका, इसको सीधा कर देता। ठीक है, फिर वो ये बात कह के वो दूसरा पत्र निकालता है, फिर वो जो उसके साथी थे वो पूछते हैं ये पत्र किसका है? तो खंबा कहता है, खंबा पूछता है क्यों लाल ताऊ आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे? तो खंबा पूछता है लाल ताऊ, लाल ताऊ किसको कहा है? लेटर बॉक्स को कहा है। तो वो पूछता है कि आज लाल ताऊ किस किस के पत्र चोरी कर करके पढ़ते रहे हो? तो लेटर बॉक्स कह रहा है चोरी चोरी आश्चर्य से चोरी किस लिए? तो कहते हैं कि मैंने चोरी नहीं की। ठीक है, ये चोरी किस बात की? सभी चिट्ठियाँ मेरे ही कब्जे में ही तो होती हैं, सारी चिट्ठियाँ क्या मेरे पास ही तो रहती हैं, तो चोरी किस बात की? चोरी तो वो होती है जो हम किसी दूसरे से लेते हैं। तो ये लेटर बॉक्स कहता है उसको ये बात अच्छी तरह रोज़ रोज़ पढ़ता हूँ और मैं इसको रोज़ रोज़ ही अच्छे से पढ़ता हूँ। पेड़ कहता है कब्जे में होने का मतलब यह तो नहीं कि लोगों की चिट्ठियाँ फाड़ फाड़ कर पढ़ने पढ़ते रहो, पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो। तो पेड़ कहता है, पहले खंबा गया था, अब क्या है पेड़ कह रहे कि अगर आपके पास रखा है इसका मतलब ये नहीं कि वो आपकी चिट्ठियाँ और आप उनको फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो। अगर ये बात पोस्ट मास्टर को पता चल गई तो आपका क्या होगा देख लेना। तो लेटर बॉक्स कहता है चलता है तो पता चल जाने दो, मेरी तरह यहाँ रात दिन बैठ कर दिखाए तो पता चले। तो लेटर बॉक्स कहता है कि जब मैं यहाँ रात दिन बैठे रहता हूँ, अगर कोई मेरी तरह इस तरह बैठ के दिखाए तब उसको पता चलेगा। परसों यह पोस्टमैन मेरे पेट में से चिट्ठियाँ निकाल रहा था और मुझे इतनी लंबी जमवाई आई कि रोके नहीं रुकी। तो कहता है कि जब वो पोस्ट मास्टर जो है, पोस्टमैन जो है, मेरे में चिट्ठी डालने आया था तो उस टाइम क्या हो, जो बोर हो जाता है, जब बोर की वजह से मैं क्या थी जमवाई जमवाही आई तो मैं रोक नहीं पाया, जमवाई लेता हूँ, वह देखता ही रह गया। तो जो पोस्टमैन था वो देखता ही रह गया, चिट्ठियों का बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना और मेरी जमवाई देखकर वो क्या हुआ, चिट्ठियों का उसने जल्दी जल्दी बंडल बनाया और जल्दी से वहाँ से चला गया। लेकिन ये लेटर बॉक्स इसे नहीं बोरियत होती एक जगह बैठे बैठे। लेकिन ये लोग ये नहीं समझते कि जो लेटर बॉक्स है वो एक जगह बैठे बैठे भी बोर हो सकता है। मैं कहता हूँ कि चार चिट्ठियाँ मन बहलाने के लिए पढ़ भी ली तो क्या होगा। तो लेटर बॉक्स कहता है अगर मैंने अपने बॉक्स में से लोगों की चिट्ठियों में से तीन चार चिट्ठी पढ़ भी ली तो क्या बुरा कर दिया मैंने। ठीक है, तो सारी बात हो रही है लेटर बॉक्स, पेड़ और खंबे के बीच में।
अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर इस worksheet के। फर्स्ट है, लेटर बॉक्स क्या करता है, क्या आपके, क्या आप उसके कार्य को सही मानते हैं, उसके तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो देखते हैं लेटर बॉक्स क्या करता है। लेटर बॉक्स अपने पेट में से चिट्ठियों को निकाल कर पढ़ता है। हमें उसका ये काम अच्छा नहीं लगा क्योंकि किसी की चिट्ठियाँ पढ़ना अच्छी बात नहीं होती। ठीक है, वो क्या करते हैं, चिट्ठियाँ पढ़ता है और किसी की चिट्ठी पढ़ना अच्छी बात नहीं होती बच्चों। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इस worksheet का। पत्र में किसकी और क्या शिकायत की गई थी? पत्र में किसकी शिकायत की गई थी? हमने अभी पढ़ा था परीक्षित की। पत्र में परीक्षित की शिकायत की गई थी कि वह वो पढ़ाई में कमज़ोर है और उसका ध्यान पढ़ाई में नहीं लगता है। ये शिकायत उसके हेडमास्टर ने उसके फादर को की थी। ठीक है बच्चों, तो किसकी शिकायत की गई थी? परीक्षित की शिकायत की गई थी। अब हम देखते हैं इसका थर्ड क्वेश्चन। यदि लेटर बॉक्स हेडमास्टर होता तो क्या करता? जो लेटर बॉक्स था इसमें कहा गया कि अगर लेटर बॉक्स हेडमास्टर हो जाता तो क्या होता? तो देखते हैं इसमें, यदि लेटर बॉक्स हेडमास्टर होता तो वह परीक्षित के होश ठिकाने लगा देता। कहा गया था हमारी इस worksheet में कि वो उसके होश ठिकाने लगा देगा। मतलब क्या इसका मतलब उसको सीधा कर देता कि वो पढ़ाई में मन लगे उसका, उस हिसाब से उसको सीधा कर देता लेटर बॉक्स। नेक्स्ट है, क्या यहाँ किस किस के बीच बातचीत हो रही है और किसके बारे में सोचकर लिखिए। तो यहाँ पे कौन कौन बातें कर रहे थे बच्चों? लेटर बॉक्स, पेड़ और खंबा। तो लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ लेटर बॉक्स, यहाँ लेटर बॉक्स, पेड़ और खंबे के बीच में बातचीत हो रही है। और क्या बात हो रही है? वे आपस में लेटर बॉक्स द्वारा पढ़ी गई चिट्ठियों के बारे में बात कर रहे हैं। वो क्या बात करेगी, जो लेटर बॉक्स जो चिट्ठियाँ पढ़ रहा था उनके बारे में आपस में बात कर रहे थे। तो लास्ट क्वेश्चन हमारे इस worksheet का, लेटर बॉक्स को जमाई लेता देखकर पोस्टमैन ने क्या किया था? जब लेटर बॉक्स बोरियत की वजह से उसको जमाई आई थी, जब पोस्टमैन वहाँ पे चिट्ठी डालने आया था उसने क्या किया था? तो देखते हैं इसका आंसर। लेटर बॉक्स को जमाई लेते देखकर पोस्टमैन देखता रह गया। ठीक है, रह गया, मात्रा नहीं कि रह गया। उसने फटाफट चिट्ठियों का के बंडल लेटर बॉक्स में डाला और चला गया। फटाफट चिट्ठियों के बंडल लेटर बॉक्स में डालकर चला गया। ठीक है, ये ठीक लिखा हुआ है। तो इस प्रकार बच्चों ये पूरी worksheet हमारी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको ये worksheet समझ में आई है, अच्छी लगी है, तो बच्चों इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिए आपको कैसे लगी वीडियो, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए मेरी वीडियो को, और मेरे चैनल rishabh computer classes को सब्सक्राइब करना ना भूले बच्चों। थैंक यू बच्चों, थैंक यू वेरी मच।